बॉलिवुड अक्ट्रेस और एक्स बिग बॉस कंटेस्टेंट तनीशा मुखर जी रीसेंटी नजर आई एक ज्यूल्री ब्राइन के न्यू स्टोर को लॉँच करते हुए डिस्प्ले बर रखके ज्यूल्री पीसिस को देखकर तनीशा दिखी काफी इंप्रेस्ट और शी एक्सप्रेस्ट हर लाव फॉर ज्यूल्री यूनो लड़की को हमेशा त्रोटा स्पेशल फील होता है जो की उसे कोई जूल्री देता है बट अफसोस तनीशा को स्पेशल फील कराने के लिए फिलहाल उनकी लाइफ में कोई नहीं क्योंकि कुछ बग पहले दनीशा और उनके अलेजिट बॉइफ्रेंड अर्मान कोहली का हो गया है ब्रेक अप जिस बात का खुला सा खुद अर्मान ने एक ट्वीट करके किया है दरसल दनीशा और अर्मान का प्यार बिग बॉस शो के पिछले सीजन में शुरू हुआ था और शो खत्म होने के बाद भी ये दोनों काफी वक तक साथ रहे लेकिन अक्टोबर में इन्होंने अपने रिलेशनशिप को खत्म करने का फैसला किया यानि अब मिस मुखर जी है बिल्कुल सेंगल चिनके फिलाल नहीं है कोई मारिज प्लान्स मगर तनीशा ने हमें बताया कि शादी के लिए बनाई ज्यूलरी और उनसे जुड़ी बातें तनीशा को कर देती हैं वैसे तनीशा से जब पूचा गया कि वो किसे जूलरी गिफ्ट करना चाहेंगी तब उनोंने लिया अपने ब्रादर-in-लौ अजे देवधन का नाम तनीशा ओविसली अब आप अर्मान को तो गिफ्ट देने से रही तो जीजा जी ही सही वैसे यहां तनीशा ने अपनी फेवरिट जूलरी पीस के बारे में भी हमें बताया मैं हमेशा मेरे रिंग पहनती हूं, so I'm very comfortable in my rings, I wear a lot of rings and I love nice big rings जभी मैं बहार जाती हूं, I'm nothing what I'm wearing ये रिंग तो ठीक है, we just hope कि आपको वेडिंग रिंग पहनाने वाला बहुत जल मिल जाए, ताकि आपकी शादी में अजे आपके दिये जूलरी पीस को अपनी शेरवानी पर बहन सकें, we wish you all the best